हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब दोस्तों। तो कई चीज़ें नोट करते हैं और सोचते भी हैं कि एक दिन जब लोगों को सच देखना होगा तो हमारे चैनल पे भले कम लोग होंगे, सब्सक्राइबर कम होंगे, लेकिन लोग यहाँ आया करेंगे, हम रहे ना रहें। तो खैर, अगला किस्सा शुरू करते हैं राजकुमार साहब का। राजकुमार साहब अपने बेटे को कहते थे कि जब मैं मरूं तो किसी को बुलाना नहीं है और मेरा क्रियाक्रम करने के बाद बताना है कि राज राजकुमार नहीं रहे। तो बेटा शायद ये सोचता होगा, मैं भी यही सोचता हूँ कि उन्होंने ऐसे सबको बोला था, मुंह फट थे, तो शायद उनको लगता होगा कोई आएगा नहीं, तो इसलिए शायद बोल बोलते होंगे। तो एक दिन क्या होता है कि वो थोड़ा से बीमार होते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं, तो डॉक्टर चेकअप चेकअप करता है, दो चार दिन बाद उनको बताता है कि भाई आपको कैंसर है। तो वो हंसते हुए जवाब देते हैं कि हम राजकुमार हैं, हमें छोटी मोटी बीमारी हो भी नहीं सकती। खैर कोई बात नहीं, आप अपना ख्याल रखिए, कहकर निकल जाते हैं। कहानी चलती रहती है लाइफ की, सिस्टम बदलता है। एक दिन धीरे धीरे उनकी आवाज़ जाने लगती है, तो बेटे को बुलाते हैं और कहते हैं कि तुम पूछते हो ना क्यों नहीं बुलाना सबको, तो वो कहते हैं कि हम नहीं चाहते कि लोग खड़े हों और राजकुमार लेटा हो जमीन पे। ये थे राजकुमार साहब। जो आप सोच रहे हो मैं वो नहीं बोलूंगा आज। Thank you.